हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia इस्लाम में 2024 में एडमिशन लेना चाहते हैं, यानी अभी भी आप उम्मीद लगाए बैठे हैं कि मेरा भी एडमिशन Jamia में हो, आप लोग के लिए पता ही है कि कल Jamia ने स्पॉट एडमिशन का नोटिफिकेशन निकाला था। कई लोगों का स्पॉट नोटिफिकेशन से रिलेटेड डाउट्स है, उसको देखेंगे, स्पॉट में कैसे आप पार्टिसिपेट करेंगे उसके बात करेंगे, और जो लिंक के बारे में बात करी जा रही है उसके बारे में और कौन-कौन से स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं उनके बारे में बात करेंगे। अभी आप जैसा कि देख सकते हैं Jamia का official website that is J M I C O E dot in वाले वेबसाइट्स पर आ रखे हैं। आने के बाद इस टाइप का डिटेल शो करेगा। रिसेंट में जितने भी अपडेट फिलहाल आ रहे हैं आपको इस वाले सेक्शन में दिख रहा है। यहाँ पर तो बेसिकली नोटिस आता है, लेकिन आ, आ, जो अप्लाई करने का लिंक वो अलग होगा। मैं थोड़ा सा यहाँ पे जो डॉट्स है वो मैं बताता हूँ। देखिए फ़िलहाल इतना तो आपको पता चल गया है कि अभी सिर्फ ये वो कोर्स है जिनका spot Admission होने का नोटिस आया नंबर एक ये। मगर ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ अभी भी कि कई ऐसे कोर्स है जिसमें सीट्स अभी भी खाली है, तो माइट भी ऐसा हो सकता है कि आने वाले टाइम में और भी कुछ कोर्स का spot Admission आएगा, क्योंकि मास्टर्स के कई कोर्स हैं या आ, कई ऐसे कोर्स हैं जिनका सीट्स खाली है, तो माइट भी ऐसा हो कि आने वाले टाइम में फिर से स्पॉट लिस्ट आए। ये वो कोर्स है, ये, ये वो लिस्ट है जिसमें तीन चार लिस्ट आ चुके हैं, उसके बाद ये शॉर्ट में इन शॉर्ट में एडमिशन कंप्लीट कराना चाह रहे हैं। तो एक सवाल होगा कि इन कोर्स में कौन-कौन कैंडिडेट्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं। देखिए पहले कहा क्या जा रहा है, पढ़िए इस लाइन को पढ़िए। Candidate who had already applied for admission in above mention course, यानी जो कैंडिडेट्स इनमें से किसी भी कोर्स में अप्लाई किए हैं और uh, वो एडमिशन लेना चाहते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है, उनको कहा जा रहा है still willing to take admission are hereby inform that they may register their willingness on the JMI website that is J M I C O E dot in from twenty eight to thirty, यानी आज से आपका स्टार्ट होगा। हालांकि अभी लिंक अपडेट नहीं हुआ है, जैसे ही अपडेट होगा या तो उस पर एक वीडियो बना देंगे, या फिर दूसरा ये है कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, यानी टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ भी आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, मतलब टेलीग्राम को ज्वाइन करके वहाँ पे लिंक सेंड कर देंगे। वरना ये है कि हमने WhatsApp चैनल भी बना रखा है, उस WhatsApp चैनल को भी ज्वाइन कर लिए, क्योंकि मैं लिंक इन दोनों में किसी भी एक में अपडेट कर दूंगा, तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। खैर यहाँ पे एक तो सबसे पहली बात यह है कि spot Admission में कौन लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, तो याद रखिए अगर आप jmi में एंट्रेंस दिए हैं तभी आप इन कोर्स में spot Admission पार्टिसिपेट करेंगे, पहला। दूसरा और कौन लोग करेंगे, जो CUET वाले कैंडिडेट है, जो CUET का एंट्रेंस दिए हैं वो भी कैंडिडेट स्पॉट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं या करेंगे। याद रखिए अभी हालांकि इन्होंने इस तरीके से कोई पैरामीटर तो सेट नहीं करा है, बट माइट भी ऐसा हो कि जो CUET वाले कैंडिडेट्स है उनको CUET के मेरिट के बेस पर एडमिशन मिलेगा, जो jmi एंट्रेंस यानी Jamia ने एंट्रेंस लिया है उसमें jmi के एंट्रेंस के मेरिट के बेस पे आपको एडमिशन मिलेगा। मेरे हिसाब से यही होने वाला होगा, पहला। दूसरा, तीसरा कंडीशन में भी ये हो सकता है कि आपका ट्वेल्थ के मार्क्स के बेस पे ये एडमिशन दे, लेकिन मुझे ऐसा लग नहीं रहा है। मेरे हिसाब से मैं उम्मीद करता हूँ कि ये दो तरीके से कर सकते हैं। एंट्रेंस वाला कोर्स में एंट्रेंस बेस्ड एडमिशन होगा, यानी कि एंट्रेंस के मेरिट के बेस पे, और जो CUET वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनका जो एडमिशन होगा वो CUET में जो मार्क्स आए उनके बेस पे उनको एडमिशन मिलेगा।
ठीक है। बाकी ये है कि आपको पता कैसे चलेगा, ऑब्वियस सी बात है अगर आप स्पॉट में पार्टिसिपेट, स्पॉट का रजिस्ट्रेशन ओपन होगा और अगर आप अप्लाई कर पाते हैं, इसका मतलब है कि आप आ, मतलब खुद को कैसे कंफर्म करें कि भाई हम एंट्रेंस वाले इन कोर्स में अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, या एंट्रेंस या फिर एंट्रेंस वाले या नॉन एंट्रेंस वाले इन कोर्स में अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, तो ये पता आपको spot Admission में ही पता चल पाएगा। लेकिन मुझे जहाँ तक क्लियर मुझे समझ में आ रहा है कि सीयूईटी वाले स्टूडेंट सीयूईटी कोर्स में कर पाएंगे और एंट्रेंस वाले कैंडिडेट्स एंट्रेंस वाले कोर्स में कर पाएंगे। और एंट्रेंस वाले में सिर्फ तीन कोर्स है, यानी कि मल्टी डिसिप्लिनरी, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी और सेल्फ बी कॉम, इन तीन कोर्स में ही आप अप्लाई कर पाएंगे क्योंकि बाकी कोर्स तो सीयूईटी का है। और एमसीए और एमएससी केमिस्ट्री, ये दो कोर्स ऐसे हैं, इसमें ऐसा होगा कि एंट्रेंस बेस पे जो मेरिट है उसके बेस पे स्पॉट कर पाएंगे। तो इतना बात आपको क्लियर हो गया। अप्लाई कोई भी कर सकता है, अप्लाई करने कोई चार्ज नहीं है। अप्लाई करने के लिए आपको क्या ज़रूरत पड़ेगा, जो आपने एंट्रेंस दिया है उसका रोल नंबर और सीयूईटी वाले कैंडिडेट्स का एप्लीकेशन नंबर, सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर ज़रूरत पड़ेगा पार्टिसिपेट करने में। ठीक, अब बैक टू बैक फिर से साइट्स पर आते हैं। तो फिलहाल मैंने यूजी और पीजी वाले कैंडिडेट्स को मैंने समझा दिया ढंग से। हाँ, आने वाले टाइम में और भी ऐसे होंगे कि लिस्ट आएंगे, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं स्कूल वाले कैंडिडेट्स। एक सेकेंड जी, स्कूल वाले कैंडिडेट्स का आया था तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। याद रखिए जो प्रोसेस स्कूल वाले का है वही बीटेक बीआर का और बी एल I V का भी है। कहा यह जा रहा है कि सिक्स, नाइन्थ और एलेवेंथ में अभी भी सीट्स खाली हैं, जिसमें क्लास सिक्स में सीट्स कितने हैं वो मेंशन है, और नाइन्थ में कितने हैं और एलेवेंथ में कितने हैं। याद रखिए इसमें भी जो एडमिशन होगा वो मेरिट के बेस पे ही होगा। मतलब यह है कि जो कैंडिडेट स्पॉट में पार्टिसिपेट करेंगे, टॉप मोस्ट मार्क्स वाले जो कैंडिडेट्स होंगे उनको ही मौका मिलेगा। तो वो अब बता देता हूँ कैसे होगा। कह रहे हैं यहाँ पे कि जो कैंडिडेट्स jamia स्कूल में एंट्रेंस एग्जाम दिए थे, फॉर्म अप्लाई किए थे, एंट्रेंस दिए थे और उनका मार्क्स की वजह से एडमिशन नहीं हो पाया है, उनको कहा जा रहा है कि एक आईडी प्रूफ, jmi का जो फॉर्म अप्लाई किए वो और एडमिट कार्ड, ये तीन चीज़ें आपको लेकर के जाना होगा। कब? थर्टी तारीख को ऑफलाइन आपको जाना पड़ेगा। यानी कि आप अगर स्पॉट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको ऑफलाइन बुलाया जा रहा है। कौन कैंडिडेट को? सिक्स, नाइन्थ और एलेवेंथ को। और बता दिया गया है कहाँ जाना है। स्कूल में ख़ासकर jamia सैयद आबिद में जाना होगा। कौन सी क्लास का? सिक्स, नाइन्थ और एलेवेंथ कॉमर्स का। इलेवन आर्ट्स एंड कॉमर्स को jamia सीनियर सेकेंडरी स्कूल में जाना पड़ेगा। टाइमिंग दोनों के लिए सेम है, लेकिन बिल्डिंग अलग अलग है। ठीक है, इसके अलावा ये साफ कह रहा है spot registration कोई गारंटी नहीं देता है कि आपका एडमिशन हो ही जाएगा। हाँ, आप पार्टिसिपेट कर लेंगे तो माइट भी अगर आपका मार्क्स उसके विदिन होगा तो आपको मौका मिल जाएगा। तो यहाँ पे ऑफलाइन पार्ट्स स्पॉट हो रहा है, लेकिन बाकी कोर्स में आपने देखा यूजी पीजी में कि इंटर ऑनलाइन आपका होगा, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। तो अब ये है कि अब ऑफलाइन हो रहा है तो आप देख लीजिए, आप अगर कंपटेटिबल हैं तो जाइए, आप स्पॉट में पार्टिसिपेट कर लीजिए। नेक्स्ट बात करें तो जो बीटेक बी आर्क वाले कैंडिडेट्स हैं इनके साथ भी अभी देखिए इनमें साफ ये कहा जा रहा है इसमें कई लोगों का कई सारे टाइप्स का डाउट्स था, मैं इसमें क्लियर कर दूं कि देखिए सिंपल सी बात है, अगर आपने Jamia का बीटेक में एडमिशन लेने के लिए फॉर्म अप्लाई किया था और बाय डिफ़ॉल्ट आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, इधर आप इससे पहले भी, क्योंकि Jamia बीटेक में इससे पहले भी स्पॉट आया था और ये दोबारा से स्पॉट आया है इस कोर्स में, तो फर्स्ट टाइम अगर अप्लाई अप्लाई नहीं किया कोई बात नहीं है। अगर Jamia ने फॉर्म Jamia में अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो आप इन कोर्स में spot Admission में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन आपको भी ऑफलाइन फिजिकली विजिट करना पड़ेगा तभी हो पाएगा, ठीक है। हाँ, इसमें एक बात साफ कह रहा है, list of selected candidate in B Arch will be declare on the same day. Candidates are required to bring all the original documents as per annexure attach. The selected candidates will require to pay online fee of इतना 85,000। मतलब ये है कि बी आर्क का लिस्ट तो सेम डे में ही पब्लिश कर दिया जाएगा, लेकिन बाकी कोर्स का जो है एक दिन बाद पब्लिश किया जाएगा। इसमें यह है कि जब जिस दिन आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा, मतलब फिजिकली स्पॉट में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको लेकर क्या क्या जाना होगा वो मैं बता देता हूँ। आपका कोई भी आईडी प्रूफ, आधार कार्ड रख लीजिएगा, Jamia का जो फॉर्म अप्लाई किए और एनटीए का जो आपके पास एडमिट कार्ड था वो रख लेंगे। ये तीन चीज़ें आपको लेकर जाना होगा। याद रखिए बीटेक के स्टूडेंट को डीन फैकल्टी जो कि गेट नंबर चार में है, और डेट देख लीजिए, सॉरी गेट नंबर एक में है, और गेट देख ली सॉरी डेट देख लीजिए थर्टी को है, टाइमिंग इन्होंने मेंशन कर रखा है। इसके अलावा इन्होंने कुछ जैसे बी आर्क वालों के लिए डॉक्यूमेंट बता दिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, बस बाकी को तो पहले विजिट करना होगा उसके बाद। ऐसे ही बीली वाले जो कैंडिडेट्स हैं इनको डॉक्टर जाकिर हुसैन लाइब्रेरी है उसी में ही इनका डिपार्टमेंट, तो वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से स्पॉट वाले को लेकर डाउट्स क्लियर हो चुका होगा। अब जो ऑनलाइन पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उनका क्या है, आप अपना सर्चिंग हिस्ट्री क्लियर रखिएगा, क्योंकि ऑनलाइन पार्टिसिपेट करने के लिए आपको इसी लिंक के थ्रू यहीं पे लिंक आएगा, इसके बाद आप पार्टिसिपेट कर पाएंगे। आपका रोल नंबर या सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर ज़रूरत पड़ेगा, लेकिन सीयूईटी का एप्लीकेशन किन कैंडिडेट्स को जो सीयूईटी का एंट्रेंस दिए, जो Jamia का एंट्रेंस दिए, उनको Jamia का ज़रूरत पड़ेगा। आप एक से दो कोर्स में भी अप्लाई कर सकते हैं, ये डिपेंड करेगा। लेकिन फ़िलहाल जो खबर था, अपडेट था, मैंने दे दिया है। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.